Friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज जो मैं आप सभी के लिए क्रिएशन लेकर आई हूँ ना, वो बहुत ज़्यादा स्पेशल है और एक स्पेशल डे के लिए मैंने खुद के लिए वो तैयार की है। हुप आर्ट आप लोगों ने देखा होगा, सुना होगा, बहुत आजकल ट्रेंड में है और वो सिर्फ हैंगिंग के लिए बनता है, आई मीन टू से सिर्फ decoration के लिए बनता है। लेकिन हमने जो आज हुप आर्ट बनाया है बिल्कुल हुप आर्ट के जैसा ही है। मैंने बनाया है ब्लाउज़ पर। ब्लाउज़ पेंटिंग की ये मेरी पहली वीडियो है, सो आई होप आप सभी को बहुत पसंद आने वाली है। देखें और अच्छे से इसमें जो जो ट्रिक्स हैं ना उसको फॉलो कीजिए और बनाइए। और जिस जिस तरह से मैंने इसको रेडी किया है, और एक स्पेशल ट्रिक भी है स्टोन्स को पेस्ट करने के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, स्टोन्स को पेस्ट करने के लिए एक स्पेशल ट्रिक भी है। अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि जो स्टोन्स हैं वो निकल जाते हैं, लेकिन अगर आप इस ट्रिक के साथ करेंगे तो आपके स्टोन्स नहीं निकलेंगे। सो, चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते, हम लोग वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो से सीखते हैं आज का ये स्पेशल आर्ट हमारे स्पेशल वन के लिए। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं वीडियो की। सो फ्रेंड्स, ये है ब्रॉकेट का ब्लाउज़ और देखिए रफ़ मैंने जो बिल्कुल रफ़ इस पर मैंने पेंसिल से हल्का सा ड्रॉ किया हुआ है, सिर्फ शेप ली हुई है, ड्रॉ भी नहीं है ये। और ये जो कलर है मैं यूज़ करने वाली हूँ, एक तो हमारी पेस्टल शेड्स की जो किट है वो अभी मार्केट में नई आई है फेविक्रिल की तरफ से, उसी का पिंक कलर है और हमारा नियॉन पिंक कलर है। तो देखिए जनरली जब भी हम ब्रॉकेट के फैब्रिक्स पर पेंट करते हैं तो जो ये बनारसी धागे होते हैं शाइनिंग वाले, इन पर कलर नहीं चढ़ता है, लेकिन अगर आप इस तरीके से कलर करेंगे तो इनको भी अच्छे से आप कलर कर पाएंगे। आप देख रहे हैं कि मैं जो है वो जो धागे हैं, वो जो फ्लावर्स हैं इसमें बीच बीच में, उन सभी को अच्छे से कलर के साथ मैं कवर अप कर रही हूँ। ये मैं बना रही हूँ ब्राइड का लहंगा और पिंक, लाइट पिंक कलर मैंने अप्लाई किया और किस तरह से मैं ये कलर कर रही हूँ तो जानिए अब। तो मैंने ब्रश को गीला किया था, जैसे कि हर वीडियो में मैं करती हूँ, हर पेंटिंग से पहले मैं उसको कुछ देर पानी में डिप करके रखती हूँ ताकि ब्रिसल्स हैं जो वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। और देखिए बिना फ्रेम के भी आप ये कर सकते हैं, फ्रेम लगाकर भी आप ये कर सकते हैं। मैंने स्टार्टिंग तो की थी फ्रेम लगाकर, लेकिन फ्रेम के बिना मैं कर रही हूँ तो कोई मुझे इशू नहीं है। हाँ, बस बारी बारी से ना आप चेक कर लीजिएगा कि नीचे ज़्यादा कलर तो नहीं आ रहा है। सो मेरा ज़्यादा कलर नहीं आया है नीचे। और हाँ, मैं बता रही थी कि किस तरह से मैं ये कलर कर रही हूँ। तो ब्रश को हमने गीला रखा है, बहुत कम, मतलब जो एक्सेस water था वो तो मैंने ड्राई आउट किया है, लेकिन ब्रश इतनी भी ड्राई नहीं थी। अगर आप इसको दबा कर देखेंगे ना ब्रश को, तो इसमें थोड़ा आपको जो है पानी जो है मिलेगा। मतलब बिल्कुल जो हम ड्राई कर देते हैं, सेमी ड्राई अच्छे से उसको पहुंच कर, वो मैंने यहाँ पर नहीं किया है। और उसी तरह से जो है ना फिर मैंने कलर लिया है उसी गीली ब्रश में, मतलब ना ही ब्रश में पानी टपकना चाहिए और ना ही उसमें जो है ना बहुत कम होना चाहिए कि वो बिल्कुल ड्राई इफेक्ट आए। ड्राई इफेक्ट आएँगे तो यहाँ पर स्ट्रोक्स के निशान आएंगे और कलर भी ज़्यादा जो है ना आपके fabric को हार्ड करेगा। लेकिन अगर इस तरह के fabric पर इस तरह से काम किया जाता है तो वो ज़्यादा हार्ड भी नहीं होता, मतलब हार्डनेस तो रहती है लेकिन इतना हार्ड नहीं होता कि वो अलग से ही आपको फील हो। अब जो मैं स्किन कलर कर रही हूँ, ये भी जो पीचिश पिंक कलर हमारी पेस्टल शेड्स की किट में आता है, मैं आपको वो किट भी दिखा दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। सो ये देखिए उसी का ही पेस्टल पीच कलर है और ये मैंने इसकी स्किन पर किया है हमारी ब्राइड की। तो ये बिल्कुल भी ऐसे ब्राइड नहीं है कि जो लहंगा है ब्राइडल है, एंगेजमेंट टाइप लुक है इसका, मतलब आप इसको कभी भी पहन सकते हैं। मैंने जो ब्लाउज़ की बैक पर इसीलिए ये किया है कि ताकि मैं इसको कभी भी पहनूं, ऐसा नहीं है किसी पार्टी पर, फंक्शन पर या आप इसको किसी शादी में ही वियर करें। तो आप इसको छोटी मोटी जो आपकी सेलिब्रेशंस होती हैं, बाहर घूमने जाना है या कैसे भी, बहुत सिंपल सी साड़ी के साथ इसका लुक जो है वो बहुत अच्छा आएगा। तो मैं आपको इसका लुक दिखाऊंगी और किस दिन दिखाऊंगी ये मैं आपको नहीं बता सकती। सो, जब भी मैं ये वियर करूंगी आप सभी के साथ एक शॉर्ट वीडियो में ज़रूर मैं इसकी वीडियो डालूंगी और आप लोग देखकर बताइएगा कि ये कैसा लग रहा है। तो देखिए अब ये जो हमारा दूल्हा है इसको भी हमने पिंक ही ड्रेस दी है और जो इसकी स्लीव्स है इस पर हमें थोड़ा सा वर्क करना है। ये जो शेरवानी या जो ड्रेस है इस स्लीव पर हम थोड़ा सा वर्क करेंगे। तो किस तरह से करेंगे अब आप वो चीज़ देखिएगा। हल्का फुल्का जो बेल्ट है और जो कॉलर है, जो सेंटर लाइन है, मतलब आपको छोटी मोटी डिटेलिंग है वो ऐड करते जाना है और उन्हीं से जो है आपकी पेंटिंग वो बहुत ब्यूटीफुल बनने वाली है। तो अब देखिए बालों की बारी है। तो जो बालों के लिए मेरा ब्लैक कलर था उस वो बहुत ज़्यादा पतला हो चुका था, पता नहीं परी ने उसमें पानी मिलाया है क्या, लेकिन फिर भी ये वहीं स्प्रेड हुआ जहाँ पर मैं करना चाह रही थी।
तो अच्छे से ये जो बाल है ये अपनी शेप लिए हैं और बहुत अच्छे से बन चुके हैं। हल्का सा यहाँ पर आई के लिए सिर्फ एक डॉट के जैसी मैंने हल्की सी लाइन दी है जो ये हाईलाइट करे कि ये जो है ना हमारा आई का जो है एरिया है। अब ये हल्का सा dupatta है, सिर्फ इसकी लेयर बनाई है। इंडियन जो ब्राइड है वो भी मैं आपको जल्द ही बनाकर दिखाऊंगी। बहुत जो आजकल हुप आर्ट है, मैंने अभी जैसे कि आपको बताया, बिल्कुल वैसे ही हम बनाएंगे उसको किसी fabric पर ही, तो जो हम यूज़ कर सकें। और जो ये सर्कल था, ये झूला था इनका, ये मैंने किया है गोल्डन कलर। गोल्डन कलर करने के पीछे मेरा क्या मोटिव है वो अब आप देखिएगा। मैंने स्टार्टिंग में इसकी पिक इसलिए नहीं डाली है, इसकी वीडियो इसलिए नहीं डाली है कि आप लोग इसको पहले सीखें, उसके बाद इसको देखें कि क्या लुक है, क्या क्रिएशन है। तो देखिए अब ये थ्री डी आउटलाइनर है हमारे, इससे हम लुक देंगे थ्री डी, क्योंकि इस तरह के ब्लाउजेज़ को ना ज़्यादा वॉश नहीं किया जाता, हम ड्राई क्लीन कराते हैं। बट अगर इसकी केयर की बात करें तो आप इसको सिंपली जो है शैम्पू के पानी में डिप करके छोड़ दीजिए और उसको पानी से निकाल लीजिए। और शैम्पू की वजह से इसमें जो डस्ट है, जो मैल है वो भी नहीं रहेगा और आपका जो वर्क है वो भी ख़राब नहीं होगा। आई मीन टू से इसको मशीन वॉश नहीं करना है और ना ही आप इसको ज़्यादा रब करेंगे, मतलब इसको बहुत प्यार से, बहुत केयर के साथ आप इसको जो है हैंडल करेंगे। तो देखिए ये सिल्वर जो है आउटलाइनर और इससे मैंने डॉट लगाई है। और अब मैं आपको दिखा रही हूँ स्टोन पेस्ट करना। तो ये डॉट मैंने ऐसे ही नहीं लगाई है फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं जो है स्टोन्स को पेस्ट कर रही हूँ। मैंने आपको पहले एक आर्ट एंड क्राफ्ट की वीडियो में भी बताया था कि स्टोन्स को पेस्ट करने के लिए हमें जो है ना, अगर हम थ्री डी आउटलाइनर का यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा सा सर्कल आ जाता है उसके चारों तरफ और बहुत अच्छे से ना वो पेस्ट हो जाता है, मतलब निकलता नहीं है। अब ये जो है मिडल साइज़ के मिरर्स हैं, तो मैंने ये जो गोल्डन कलर किया था इसके बीच बीच में मैं ये एक एक मिरर लगा रही हूँ। तो अब आप समझे मैंने गोल्डन कलर किस लिए किया था। fabric ग्लू मैंने यूज़ किया है क्योंकि ये बाद में ट्रांसपेरेंट हो जाता है और जहाँ एक्सेस होगा भी तो वो आपको शो नहीं करेगा, बिल्कुल भी अलग से नहीं दिखेगा। इस तरह से देखिए हम अच्छे से ग्लू लगाकर और ये मिरर्स को पेस्ट कर देंगे और जो गोल्डन कलर है नीचे से वो ही शो हो रहा है, तो उसकी वजह से गोल्डन और सिल्वर का जो कंट्रास्ट है वो हमारे ब्लाउज़ के गेटअप को और भी ज़्यादा एनहांस कर रहा है। तो देखिए कलर कॉम्बिनेशन से ही हमारा जो है fabric painting है ना वो खिलती है। मेन चीज़ यही है कि आप क्रिएटिव कितने हैं। अब देखिए इस झूले को हमें कहीं हैंग तो करना था, तो एक ऊपर तक मैंने लाइन लगाई है fabric ग्लू की। अब देखिए मैं चार चार तो ये गोल्डन वाले स्टोन्स यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि गोल्डन स्टोन्स थोड़ा सा यहाँ आना चाह रही हूँ वो यही है कि चार स्टोन्स हम जो है ये गोल्डन वाले लगाएंगे और एक यहाँ पर मिरर पेस्ट करेंगे।
जो लुक मैं देना।
और ये पेंसिल को हल्का सा मैं ग्लू लगाकर और उसी से मैं स्टोन को पेस्ट कर रही हूँ। मैंने कोई प्लाकर या कुछ और नहीं यूज़ किया है, क्योंकि जितने साधन हमारे पास होते हैं ना, हमें उन्हीं से काम चलाना चाहिए, ज़्यादा वेस्टेज करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। सो ये मेरे पास अवेलेबल थी तो मैंने इसी से जुगाड़ तुगाड़ करके हमारे जो है ब्लाउज़ को कंप्लीट किया है। तो देखिए इस तरह से अब आप देख रहे हैं ये लाइन जो बनती जा रही है चार स्टोन और एक मिरर की, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। लेकिन अभी रुकिए जनाब, अभी भी बहुत काम बाकी है। ये इतना भी अच्छा लग रहा है अगर आपको सिंपल सोबर रखना है तो, लेकिन हम यहाँ पर करेंगे थोड़ी सी और क्रिएशन। तो जो स्लीव्स थी ना हमारे दूल्हे की शेरवानी की, उसको मैंने डॉट दिया है ये पिंक कलर से, और उसके बाद मैंने चूड़ियाँ बनाई हैं आउटलाइनर से, और ये छोटे-छोटे से फ्लावर मैं यहाँ क्रिएट कर रही हूँ। और जो दुल्हन है उसके बालों में भी पिंक कलर से ही मैंने छोटे-छोटे से डॉट से फ्लावर का इल्यूज़न क्रिएट करने की कोशिश की है। और जो हमारी ये लाइन है जो हमारी अटैच है शोल्डर से, इस पर भी मैंने एक साइड में एक एक साइड करके मैंने फ्लावर्स को क्रिएट किया है। मतलब बहुत सिंपल है, ये डॉटेड फ्लावर्स है जो छोटे-छोटे से फ्लावर्स की एनहांसमेंट होती है, बेलें होती हैं जो decoration में आजकल शादियों में यूज़ होती हैं, बिल्कुल वैसा ही इसका लुक आएगा। अब ये है light green colour. Light green colour मैंने इसलिए लिया है क्योंकि वो इन कलर्स के साथ बहुत अच्छे से कंबाइन हो जाता है। मेरी साड़ी में ये कलर नहीं है फ्रेंड्स, लेकिन पिंक कलर है। मैं आपको जो है इसका जब लुक दिखाऊंगी तब आप बताइएगा कि ये कैसी लगी। और ये देखिए ये इस तरह से जो है ये फ्लावर्स है जो क्रिएट कर रही हूँ और इनको मैं अटैच भी कर रही हूँ। गोल्डन कलर भी नीचे से शो होना चाहिए और ये जो है हमारा फ्लावर क्रिएट भी होना चाहिए, ब्यूटीफुल भी लगना चाहिए। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और साथ ही साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हुप आर्ट को इस तरह से बनाकर देखिए, बहुत खूबसूरत लगता है, बहुत प्यारा है और हमेशा ही आप सभी के दिल के नज़दीक रहेगा। तो ये है कंप्लीट लुक इस ब्लाउज़ का। तो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। Fabric painting के और भी टेक्निक आप सीखना चाहते हैं ना तो राइट साइड में क्लिक कीजिएगा और Silk saree की वीडियो देखना चाहते हैं तो लेफ़्ट साइड में क्लिक कीजिएगा। क्लिक ज़रूर कीजिएगा, आपकी हेल्प होगी।